असलाम अलेकुम प्यारे बच्चों ये हमारा मुल्क है जिसे हम भारत कहते हैं हमारे मुल्क में कुल 29 रियासते हैं प्यारे बच्चों इन रियासतों में हम सेरोत अफ्री के गर्ज से जाते हैं सेरोत अफ्री यानी घुमना फिरना जैसे छुट्टियों में हम कहीं किसी मकाम पर चले जाते हैं जैसे ताज महल, CST, Gateway of India ये कुछ ऐसे मकामात हैं जहां आप गए होंगे या फिर आपने टीवी, मोबाइल पर इन्हें देखाऊंगा क्यारे बच्चों हम जिस रियासत में रहते हैं उसे महराश्ट्र कहते हैं महराश्ट्र में कई मकामात हैं जहां हम और आप सेरोत अफ्री के लिए जाते हैं जैसे तारीखी मकामात, सेहत अफजा मकामात, साहिली इलाके और बर्फानी इलाके वगेरा तारीखी मकामात यानि एक तारीखी मकाम या विर्थे की जगा एक सरकारी मकाम जहां सियासी, फोजी, सकाफती, समाजी, तारीक के तुकडे उनके सकाफती विर्षे की कद्र की वज़े से महफूज किये गए है बहुत से तारीखी मकामात को सरकारी तारीखी मकामात की हैसियत से तस्लीम किया गया है जैसे ताजमहल, अलोरा, अजंटा की गारे, गेटवे अफ इंदिया, सी एस टी वगेरा साहिली इलाके, ऐसे इलाके जो सत्य समंदर के करीब होते हैं जैसे जूहू बीच, मड आइलिन पीच बर्फानी इलाके, ऐसे इलाके जहां बर्फ बारी होती हैं जैसे महाबलेशवर, कश्मीर सेहत अवज़ा मकामात, यानि ऐसे मकामात, जहां की आब होवा, खुझगवार और सेहत बक्ष हो जादा तर ये मकामात, बुलंदी पर, पहाडी सते पर होते हैं ऐसे ही कई सेहत अवज़ा मकामात, हमारे माहराश्ट्र में पाए जाते हैं जैसे महाबलेशवर, पंचगणी, लोनावला, माथिरान, अम्बोली इन ही में से एक की सेर आज हम करने जा रहे हैं तो प्यारे बच्चों, आज हम जिस सबक का मुतालिया करने वाले हैं, वो है माथिरान की सेर जिसमें हम सेहत अवज़ा मकाम माथिरान के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे